हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं oneplus 9 और 9 Pro स्मार्टफोन के यूजर्स के लिए beta 4 oxygen OS 12 का जो नया अपडेट आया है, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स नए देखने को मिल जाते हैं, जिसके बारे में आपसे बात करने वाला हूं। यहां पर Android 12 को पूरी तरह से कैपेबल कर लिया गया है लगभग, क्योंकि अगर आप यहाँ पर डायलर ओपन करते हैं उसमें भी आपको थीम वही देखने को मिलता है जो आपका वॉलपेपर है, उसी टाइप का आपको चेंजेस देखने को मिल जाता है। चाहे आप यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर ओपन करें, उसका भी सर्च बार देखें, या फिर आप यहाँ पर कीबोर्ड देखें, उसमें भी आपको वही थीम लेआउट देखने को मिल जाता है। तो ये यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात मुझे देखने को लगती है। चाहे आप असिस्टेंट ओपन करें, उसमें भी आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिल जाता है। यूट्यूब ओपन करते हैं, यूट्यूब के अगर सर्च बार पर आप टैप करते हैं, वो फिलहाल में अभी उतना ज़्यादा अडेप्ट नहीं हुआ है, ये आने वाले समय में अडेप्ट होगा। परंतु आप देखेंगे गूगल को ओपन करके तो इसको भी अभी आप पूरी तरह से देख सकते हैं नहीं हुआ है। और इस तरीके के काफ़ी सारे ऐप हैं जो यहाँ पर नहीं हुए हैं और हो भी गए हैं। जैसे अगर आप ओपन करते हैं यहाँ पर कैलेंडर, तो कैलेंडर को आप देखेंगे यहाँ पर हो चुका है कम्प्लीटली। अगर आप जीमेल को ओपन करते हैं, जीमेल भी आपका कम्प्लीटली हो चुका है। आप देख सकते हैं थीम स्टाइल आपको वही देखने को मिल जाता है जो कि Android 12 का है। अगर मैं यहाँ पर वॉलपेपर्स को चेंज करता हूँ कुछ इस तरीके से, और अब आप देखेंगे कुछ इस तरीके का वॉलपेपर हो गया। अगर मैं डायलर ओपन करता हूं तो यहाँ पर रेड कलर्स का अब आपको थीम देखने को मिलने लगा है। अगर मैं गूगल प्ले स्टोर ओपन करता हूं उसमें भी आपको देखने को मिल जाता है, और ये थीम के कारण ही आपको इसका जो कीबोर्ड है वो रेड कलर से देखने को मिल रहा है। गूगल का जीमेल ओपन करता हूँ या फिर मैं यहाँ पर गूगल का जो ड्राइव है उसको भी ओपन करता हूँ, उसमें भी आपको रेड कलर से ही देखने को मिलता है थीम। अगर आप यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन की बात करें तो कैमरा में आपकी फ़ोटोज पहले से बेटर और जल्दी ही शूट हो रही हैं। इसका अब आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिल रहा है इस अपडेट के साथ में। साथ में अगर आप सेटिंग्स पर टैप करते हैं, एंड्रॉइड सिक्योरिटी पेज लेवल की अगर मैं बात करूं तो आपको देखने को मिल जाता है मार्च मंथ का, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है। यहाँ पर अगर आप मैसेज के अंदर जो MMS सेंड करते थे उसको यहाँ पर पहले से बेटर कर दिया गया है, उसको लेकर के भी ये अपडेट देखने को मिल जाता है। साथ में आप देखेंगे यहाँ पर थीम स्टाइल के कारण ही आपको ये कुछ स्टाइल इस तरीके से साथ में यहाँ पर थीम का लेआउट देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर पूरी तरह से अडेप्ट कर ली गई है लगभग लगभग। साथ में अगर मैं सेटिंग्स के बारे में बात करूं तो इसके अंदर भी आपको जो फीचर्स हैं वो पहले से ज़्यादा स्टेबल कर दिए गए हैं। साथ में मैं गेम एप्लीकेशन के बारे में अगर मैं बात करूं तो गेम एप्लीकेशन का लेआउट आपको थोड़ा सा अपडेट और अच्छा देखने को मिल जाता है। इसके अगर मैं फीचर्स की बात करूं तो मैं पहले ही बता चुका हूं कि इसमें अब आपको एक नया खास फीचर्स वॉइस मॉडुलर देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आप वॉइस चेंज कर सकते हैं। आप किड की, एलियन की, रोबो और ग्लेंट की, इस तरीके की वॉइस ओवर हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। एडिट के अंदर इन सभी को आप कस्टमाइज कर सकते हैं, क्या-क्या फीचर्स आपको कहाँ रखने हैं और क्या फीचर्स आपको नहीं रखने हैं, इन सबको आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप गूगल क्रोम का यूज करना चाहें वो भी आप यहीं पर निकाल सकते हैं। डिस्कॉर्ड, मैसेज, ये सब फीचर्स आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाते हैं। इनका आप यहाँ से ऐड करते हुए यूज कर सकते हैं, या फिर आप कुछ और एप्लीकेशंस यूज करना चाहें वो यहाँ से निकाल सकते हैं, उनको आप सेटअप कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं। अब आपको गेम में भी अपडेट देखने को मिल जाती हैं, परंतु यहाँ पर अगर मैं गीक बेंच स्कोर की बात करूँ तो वो पहले से थोड़ा सा डाउन हुआ है, क्योंकि हर अपडेट के बाद में इन्होंने गीक बेंच स्कोर को डाउन करने की कोशिश की है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर नवंबर में कुछ इतना था, मार्च में इतना रहा और अब मार्च का जो ये लेटेस्ट अपडेट आया उसके बाद कुछ इतना रह गया है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा डाउनग्रेड हो रहा है, परंतु यहाँ पर फीचर्स पहले से ज़्यादा भरपूर देने की कोशिश कर रहा है वन प्लस। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप इसे अपडेट करना चाहते हैं तो ऑक्सीजन अपडेटर एप्लीकेशन के द्वारा अपडेट कर सकते हैं, जिसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा। वो वीडियो देख करके आप अपने डिवाइस को अपडेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।